जय हिंद दोस्तों। ना हाल ही में बहुत सारी रिपोर्ट छपी है, नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया ने सबने कवर किया है और बहुत सारे आर्टिकल इस बात पे छप रहे हैं कि जो यूनाइटेड नेशन का ह्यूमन राइट रिपोर्ट आया है china के दक्षिण पश्चिमी प्रांत को लेकर, जिसे Xinjiang बोलता है china, वास्तव में वो पूर्वी तुर्किस्तान है। तो वो हमेशा वैसे भी स्ट्रगल करता आ रहा है शुरू से ही आज़ादी के लिए, लेकिन china उसे आज़ादी तो दे नहीं रहा है, ऑटोनोमस पावर दे रखा है, ऐसा वो दुनिया को बताता है। वास्तव में क्या है वहाँ पे कि जो ऑटोनोमस पावर दे रखा, तो जो वहाँ पे पावर में लोग हैं वो हान चाइनीज हैं पावर में, ना कि कोई uyghurs Muslim है, क्योंकि uyghurs Muslim जो हैं वो अपने आप को टर्क एथनिस्ट बताते हैं कि हम एक्चुअल में जो टर्क है यानी टर्किश लोग होते हैं उस एथनिक के हैं, उस ग्रुप से बिलोंग करते हैं। लेकिन जो Xinjiang प्रांत है वो तो china कहता है ये हमारा है, इसको वो पूर्वी तुर्किस्तान नहीं मानता है और उसको ना ही वो आज़ादी देता है। अब हुआ क्या कि वहाँ पे जब उन लोगों ने मांग की आज़ादी की, तो इनने कहा कि देखो ऐसा है, हम आज़ादी नहीं देंगे, ऑटोनोमस पावर दे देंगे। अब ऑटोनोमस पावर के रूप में उन्होंने क्या किया, china का विचारधारा ये है कि जो हान चाइनीज है वास्तव में यही चाइनीज ओरिजिनल है, बाकी तो ये लोग इनकी कोई वैल्यू है नहीं, ये सब फेक चाइनीज हैं। तो जो ये हान चाइनीज है, जो चीन की राजधानी है बीजिंग, उसके आसपास के लोग हैं। तो china ने क्या किया, इन लोगों को माइग्रेट करके और दक्षिण पश्चिमी प्रांत यानी Xinjiang में भेज दिया, जहाँ पे uyghurs Muslims हैं, लगभग में 20 लाख से ऊपर हैं वहाँ पे uyghurs Muslims. और इनकी आबादी इतनी तेज़ी से घट रही है कि जो ग्रोथ रेट थी वो चौरासी परसेंट घट गई है, यानी एकदम से इनको डाउन कर दिया है। हुआ क्या है कि बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है उन लोगों के ऊपर, और अत्याचार कर कौन रहा है, चीन की जो कम्युनिस्ट विचारधारा की पार्टी है, जिस पार्टी से शी जिनपिंग प्रेसिडेंट हैं, उनकी पार्टी कर रही है। और जब से शी जिनपिंग आए हैं 2013 से शासन में, तब से ज़्यादा उन लोगों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, इससे पहले इतना अत्याचार नहीं हो रहा था। होता क्या है कि वहाँ की महिलाओं का, पुरुषों का, सबका नसबंदी किया जा रहा है और उन लोगों को ज़बरदस्ती जो इस्लाम कबूल कर रखा है उनको ज़बरदस्ती इस्लाम से दूर किया जा रहा है, उनको उनके धर्म से दूर किया जा रहा है। दुनिया भर में जो कुरान पढ़ी जाती है, china में वो कुरान नहीं पढ़ी जा सकती है। china का खुद का एक नियम है, खुद की एक किताब है, उसको उसमें क्या किया हुआ है, ये शी जिनपिंग के बारे में अच्छी अच्छी बातें लिखी गई हैं या कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में अच्छी बातें लिखी गई हैं। china को उसमें अल्टीमेटली महान दर्शाया गया है, ये चमगादड़ वगैरह खाने वाला नहीं बताया गया है, अच्छा देश बताया गया है, ये सब बातें उसमें लिखी गई हैं और ये कुरान उन लोगों को पढ़ने को दी जाती है। और उनको वैसे भी बहुत सारे कैंप बनाए गए हैं, सुधार कैंप, उसमें ले जाकर उनको छोड़ दिया जाता है। ह्यूमन राइट की रिपोर्ट आई है कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि किस आधार पे उनको अंदर डाला जाता है।
कि ना कोई ट्रायल होता है ना कोई जांच होती है, बस उठा के अंदर डाल दिया जाता है। अगर कोई रिलीजियस प्रैक्टिस करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसको उठाकर सुधार गृह में डाल दिया जाता है और फिर इस बात का कोई समय सीमा नहीं है कि कब उसको बाहर किया जाएगा। जो uyghurs Muslims औरतें हैं उनका ज़बरदस्ती अबॉर्शन कराया जाता है। सोशल मीडिया china में बैन है, नॉर्मल भी china के लोग ट्विटर वगैरह नहीं चला सकते हैं। इनके जो अधिकारी हैं, जो विदेश मंत्रालय वगैरह है, उनके पास ट्विटर है और ट्विटर पे आके ये लोग गंदगी बाद में फैलाते हैं, वो अलग उनका मैटर है। लेकिन नॉर्मल लोगों के लिए ट्विटर नहीं है वहाँ पे, और ना ही कोई विशेष सोशल मीडिया ऐप वगैरह है, फेसबुक वगैरह भी नहीं चलाते हैं वो लोग। एकदम से इस बात की पाबंदी है। कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है प्रॉपर चाइनीज़ सरकार ने एक अमेरिकन कंपनी को, और बहुत पहले दे दिया था एक कॉन्ट्रैक्ट उस हिसाब से कि वो कंपनी ये निर्धारित करती है, उसको पैसे मिलते हैं इस बात के कि चाइनीज लोग क्या सर्च मारकर देख सकते हैं और क्या नहीं। इस बात को उनका इंटरनेट वो फिल्टर किया जाता है उस कंपनी के द्वारा। हालांकि ये कंपनी यूएसए की है, लेकिन कंपनी स्वतंत्र है, वो यूएसए की सरकार उसमें कुछ इंटरफेरेंस नहीं कर सकती है। तो इस तरह से उनके ऊपर पाबंदी डाली जाती है। वहाँ पे जो उनके बच्चे हैं उनको अलग रखा जाता है उनके माता पिता से, उनको दूर दूर कंपनियों में भेजा जाता है, उनको प्रो चाइनीज़ बनाया जाता है और जो एक घर के छः सात लोग हैं उनको छः सात जगह पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, एक जगह पे वो नहीं रह पाते हैं। बहुत सारे आंदोलन भी हुए, एक बार आंदोलन काफ़ी बढ़ गया था लेकिन उसमें भी कुछ हुआ नहीं। जो Xinjiang का राजधानी है अरमाची, वहाँ पे बहुत तगड़ा आंदोलन हुआ और लगभग में 200 लोग मारे गए। ये आंदोलन 1990 में हुआ था जब वो लोग अपनी स्वतंत्रता के लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे। उस टाइम पे बहुत हैवी ब्रूटली तरीके से चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के आर्मी ने उन लोगों को हैंडल किया और लगभग में 200 लोग मारे गए और बहुत बड़ा दंगा बन के खड़ा हो गया। लेकिन उसके बावजूद भी उनको स्वतंत्रता नहीं मिली, जो पूर्वी तुर्किस्तान है वहाँ के लोगों को, और china उसको Xinjiang बोलता है। जो ऑटोनोमस पावर है वहाँ पे जो लोग ये हान चाइनीज हैं, ये 1966 से लेकर 1976 के बीच में कल्चरल रेवोल्यूशन के नाम पर यहाँ वहाँ पूरा फैल गए थे। तो यही लोग वहाँ जाकर पावर में हैं और इन लोगों की मदद ज़्यादा की जाती है। रेसिज्म, जिसको सिंपल सी भाषा में समझ लो कि रेसिज्म किया जाता है, जैसे अमेरिका में होता है ब्लैक और वाइट का लेकर, उसी तरह से यहाँ भी होता है। जो हान चाइनीज हैं उनके और अन्य जितने एथनिक के लोग हैं उनके बीच में। तो इसी तरह से यहाँ पे जो uyghurs हैं तो उनके साथ में रेसिज्म होता है, उनको कोई हैवी पोस्ट नहीं मिलती है china के अंदर, क्योंकि अल्टीमेटली ये मुस्लिम है और ये अपने आप को टर्क एथनिक बताते हैं। ये अपने रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं कर सकते, इनकी मस्जिदें गिरा दी गई हैं और मस्जिदों का स्ट्रक्चर चेंज कर दिया गया है। जो बहुत इंपॉर्टेंट मस्जिदें थीं, दुनिया की नज़र में आने वाली थी, उनको वो कैसे भी करके अगर उसको हमेशा के लिए नहीं हटा सकता था तो उसका स्ट्रक्चर चेंज कर दिया गया है और उसको चाइनीज़ स्टाइल में बनाया गया है, ना कि कोई ऐसे इस्लामिक सिंबल की तरह बनाया गया हो।
बहुत सारी फोटो हैं जिसमें आप देख सकते हो कि पहले इस इलाके में कोई कंस्ट्रक्शन नहीं था, लेकिन अभी क्या हुआ है कि यहाँ पे बहुत सारे सुधार कैंप बना दिए गए हैं और इस सुधार कैंप में लाखों uyghurs Muslims को पकड़ के रखा गया है और इस बात का कुछ अता पता नहीं है कि इनको छोड़ा भी जाएगा या नहीं छोड़ा जाएगा, इसी में बंद कर रहा जाएगा लास्ट टाइम तक इनके। और जो महिलाएं हैं उनका अबॉर्शन कराया जा रहा है, नसबंदी कराया जा रहा है और अल्टीमेटली चौरासी परसेंट इनकी जो ग्रोथ थी जनसंख्या वृद्धि की वो डाउन हो गई है और बहुत ही जल्दी ये हो सकता है कि धीरे धीरे ख़त्म भी हो जाएं। ऐसे में क्या है कि यूएन ने इस पे एक रिपोर्ट जारी की। वैसे बहुत बार ये मामला उठ चुका है, इंटरनेशनल कोर्ट में भी ये मामला जा चुका है, शी जिनपिंग के नाम सम्मन भी आ चुका है, लेकिन इन सब चीज़ों से china बिल्कुल भी पीछे नहीं हटता है, इनको आराम से हैंडल कर लेता है। और अभी हाल ही में क्या हुआ कि एक नाम है चैन क्योंगो, ये बंदा क्या है कि बहुत ज़्यादा करीबी है शी जिनपिंग का, मतलब शी जिनपिंग का इस पर विशेष कृपा है। ये हाल ही में लीडर बना है, हार्ड लाइन लीडर है Xinjiang प्रांत का। जब से ये वहाँ का लीडर बना है बहुत ज़्यादा दमन और हरेसमेंट हो रहा है uyghurs Muslims का, क्योंकि ये काफ़ी कट्टर है और ये हान चाइनीज है, तो इसलिए जब से ये बना है उन लोगों का जीना मुश्किल हो गया है जितने भी uyghurs Muslims हैं। china ने हालांकि डिफेंड किया है खुद को, कहा है कि ये यूएस के द्वारा चलाया गया प्रोपोगंडा है, इसमें यूएस ने सारी रिपोर्ट तैयार की है, यूएन की सारे अधिकारों का उल्लंघन है, इसमें कोई भी अच्छी बात नहीं है, सारा झूठ है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। हमने जो कैंप बनाए हैं जिसमें लोगों को डाला है वो उन लोगों को डाला है जो टेररिज्म फैला रहे थे, जो एक्सट्रीमिस्ट थे, सेपरेटिज्म फैला रहे थे, यानी अलगाववाद, जो कट्टर धर्म समर्थक थे, जो आतंकवाद के समर्थक थे, उन लोगों को पकड़ पकड़ के उस कैंप में डाला गया है जो आप लोग सैटेलाइट से इमेज निकाल रहे हो। एक बार बीबीसी के कुछ रिपोर्टर्स china में चले गए थे, वहाँ पे उन लोगों के कैमरे तक बंद करवा दिए थे उन लोगों ने, और उनको फॉलो किया था कि किन लोगों से बात कर रहे हैं किन लोगों से नहीं। उनके जाने के दो चार मिनट के अंदर ही वहाँ पे पुलिस आ गई और इन लोगों को प्रॉपर रिपोर्टिंग भी नहीं करने दी। इतना होता है कि वहाँ के लोगों को डीएनए देना होता है Xinjiang प्रांत के अपना, और मोबाइल्स डिटेल देनी होती है, यानी कोई भी अधिकारी आकर उनका मोबाइल खोलकर और पूरा उसके मोबाइल में जो भी फंक्शन और सॉफ्टवेयर और सिस्टम और बातचीत है सब कुछ देख सकता है। कोई प्राइवेसी का नियम नहीं है, जो चाहे वो चाइनीज़ गवर्नमेंट की पुलिस वहाँ पे देख सकती है। महिलाओं को बुर्का वगैरह लगाने पे बहुत सख्त मना है, कोई वहाँ पे हिजाब वगैरह नहीं लगा सकता है, अगर लगा दिया तो वो फिर उसको ब्रूटली तरीके से टॉर्चर करते हैं। अल्टीमेटली होता है क्या, शॉर्ट्स पहना देते हैं, वन पीस पहना देते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं। और जो मुल्ला मौलवी लोग होते हैं इन लोगों से भी डांस वगैरह भी करवाते हैं, ऐसी ऐसी बातें भी मीडिया में बहुत उड़ती रहती हैं। अल्टीमेटली है क्या कि वहाँ का सोशल मीडिया चल नहीं पाता है, तो इसलिए बातें बाहर आती नहीं है।